जैसा कि हम जानते हैं कि Tiger 3 का टीजर, ट्रेलर और एक सॉन्ग तक आ चुका है। अब बात कर लेते हैं फिल्म कास्ट की कि फिल्म आखिर कितने बजट की बनी है और फिल्म के अंदर जो कास्टिंग की गई है उनकी फ़ीस कितनी है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फिल्म की। तो आपको बता दूं कि salman khan की फिल्म Tiger 3 12 नवंबर 2023 को दिवाली के मौके पर रिलीज़ होने के लिए पूरी तरह से तैयार है। salman khan की बात करें तो Tiger 3 के लिए रो एजेंट अविनाश सिंह राठौड़ उर्फ टाइगर, टाइगर का रोल निभाने के लिए salman khan को 100 करोड़ की फीस दी गई है। इसके अलावा एक्टर इस फिल्म के प्रॉफिट शेयरिंग का भी हिस्सा होंगे। अब बात कर लेते हैं katrina kaif की। पिछली टाइगर फिल्मों में कैट आईएसआई एजेंट जोया के रोल में थी और इस बार भी वह उसी पावरफुल एक्शन अंदाज में दिखेंगी। इस फिल्म के लिए katrina kaif को 10 करोड़ रुपए की फीस मिली है। बात कर लेते हैं एक नए कैरेक्टर की जो कि Tiger 3 में हमको देखने को मिलेगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इमरान हाशमी की। Tiger 3 में इमरान हाशमी दमदार विलेन के रोल में नजर आएंगे। एक मीडिया रिपोर्ट्स के माने तो एक्टर को 2.5 करोड़ रुपए की फीस दी गई है। अब बात कर लेते हैं आशुतोष राणा की, जो कि हमें वॉर में भी और पठान में भी देखने को मिले हैं। आशुतोष राणा को फिल्म पठान में कर्नल लूथरा के रोल में देखा गया था। वहीं फिल्म Tiger 3 में भी वह इसी रोल में दिखाई देंगे, जिसके लिए उन्हें 60 लाख रुपए की रकम दी गई है। अब बात कर लेते हैं ridhidogra की। फिल्म जवान के बाद अब ridhidogra फिल्म Tiger 3 में भी दिखाई देंगी। बता दें इस फिल्म के लिए एक्टर्स की फीस 30 लाख रुपए बताई गई है। अब बात कर लेते हैं जो एक था टाइगर में हमने नज़र आए थे ranveer shore। Ranveer पहले भी टाइगर सीरीज़ में टाइगर के हैंडलर रोल में दिखाई दिए थे। अब की बार एक्टर को Tiger 3 के लिए 50 लाख रुपए की फीस दी गई है। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी फिल्म से जुड़ी हुई salman khan, katrina kaif और Emraan Hashmi starrer film Tiger 3 का बजट लगभग 300 करोड़ का बताया जा रहा है। ऐसे में फिल्म की स्टार कास्ट को इतनी करोड़ की रकम भी दी गई है। तो आपको ये सारी बातें पता थी, हमें कमेंट्स करके बताइए, और आपको क्या लगता है किसकी कितनी फीस होनी चाहिए थी, हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।